हेलो नमस्ते, राम राम मेरे सारे भाइयों और उनकी बहनों को। तो कैसे हो सारे के सारे? होप करता हूँ सब बढ़िया होंगे मेरी तरह। तो बढ़िया ही रहना, बढ़िया नहीं हो तो व्लॉग देखो, बढ़िया हो जाओगे। तो देखो, आज का व्लॉग बिल्कुल सीरियस होके बोलने वाला हूँ मैं। आज होने वाली है सीधी बात, नो बकवास। मैं कोई फालतू अनशंट की बातें नहीं करूँगा, सिर्फ़ सीरियस बात करूँगा। और ये मेरे को भी पता है, काफ़ी सेंसिटिव टॉपिक उठाने वाला हूँ मैं। लेकिन यार, अब इंस्टाग्राम की स्टोरीज देख देख के ना मेरा दिमाग पक चुका है सही में। तो चलो बिना किसी बकवास के शुरू करते हैं आज का व्लॉग। अगर वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करना, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक कर देना, लेकिन रीजन कमेंट में बताना ज़रूर। और अपना बेस्ट पार्ट कमेंट में शेयर करना, अच्छी लगी हो तो और शेयर कर दो इसको जितना कर सकते हो। सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को ऐसी कुछ जागरूक और अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए। तो चलो शुरू करते हैं। हाँ तो भाई, मेरा नाम है चिरंजीव Chiranjeev Bhardwaj, ब्राह्मण पंडित, यूपी से हूँ मैं, हिंदू और एट लास्ट इंडियन। ये मेरे बारे में था कुछ। तो भाई देखो, ये काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक है। जो लोग इस वीडियो को गलत वे में लेके जाएँगे या जो भी है हेट फैलाएँगे, तो उनको पहले बता देता हूँ वीडियो मत देखो, ठीक है। सबसे मेन बात यह है कि भाई क्या हो चुका है लोगों को, ये सोशल नेटवर्किंग ने, कुछ कॉमेडियंस ने ऐसी हालत कर दी है ना, मतलब दिमाग ख़राब हो जाता है यार देख के। तुम्हें दो तीन एग्जाम्पल दूँगा मैं, तुम्हें वैलिड लगे हो तो प्लीज़ बताना, ठीक है। देखो सबसे पहले मैं किसी रिलीजन के बारे में उल्टा नहीं बोलूँगा, सिर्फ ये बोलूँगा कि जो हिंदू कर रहे हैं, किसी और रिलीजन के इंसान को भी नहीं बोल रहा मैं, हिंदू जो खुद अपने रिलीजन को बेकार बना रहे हैं ना, सिर्फ उनको बोल रहा हूँ। हमारा देश हिंदुत्व के लिए इतना काम कर रहा है, मैं ये नहीं कह रहा कि हिंदुत्व को प्रमोट कर रहा है, लेकिन हाँ उनके लिए जो वो डिजर्व करते हैं उसको मिल रहा है, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत वहाँ आती है जहाँ पे कॉमेडियंस और कुछ लोग हैं, मीमर्स भी कुछ हैं इसके अंदर, ठीक है। मीमर्स, भाई मैं मीमर्स की रिस्पेक्ट करता हूँ, बहुत अच्छे काम करते हैं, लेकिन भाई एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा, छोटा भीम वाला। भाई ठीक है, तुमने थोड़ा सा मजाक करना था, करो, कर लिया मजाक, हो गया। लेकिन भाई तुम खुद सोचो, भीम कौन थे? भीम हमारे भगवान जी थे, ठीक है। तुम भगवान जी का इनडायरेक्टली मजाक उड़ा रहे हो, तुम और कुछ नहीं तो ये दिमाग में लाओ कि भीम जी हमारे भगवान थे, ठीक है। तुम छोटा भीम छोटा भीम करते हो, कितने तुमने मीम्स बनाए, कितना मजाक उड़ाया गया है, बहुत मजाक उड़ाया गया है भाई। ठीक है, कुछ मजाक चलता है, कुछ हद तक ठीक लगता है, लेकिन तुमने कभी किसी और रिलीजन में सुना है कि उनने अपने बिलीव्स के ऊपर ऐसा कोई मजाक बनाया हो? खुद सोचना, हम खुद अपने रिलीजन की रिस्पेक्ट नहीं कर सकते और कोई क्या करेगा, ठीक है। दूसरी बात भाई, बहुत मन, मतलब मैं खुद कहता हूँ कुछ हिंदू हैं जिनके मन में बहुत रिस्पेक्ट है, ठीक है, मेरे अंदर भी है। अपना बिजनेस, अपना जो भी है भगवान के नाम पे शुरू करते हैं। एग्जाम्पल ले लो लक्ष्मी बम का, दिवाली पे बहुत बिकते हैं, सबको पता है, ठीक है।
तुम खुद सोचो, तुमने लक्ष्मी बम के नाम से अपनी कंपनी शुरू कर दी, ठीक है? बाद में वही लक्ष्मी बम के पेपर लोगों के पैरों के नीचे आते हैं, ठीक है? लक्ष्मी बम फटता है वो, ठीक है? तुम खुद इमेजिन करो कि तुम क्या कर रहे हो, लक्ष्मी जी के नाम का के साथ के तुम क्या कर रहे हो। रिस्पेक्ट है तुम्हारे मन में कि भगवान जी के नाम पे शुरू करा है, लेकिन तुम खुद सोचो क्या करना चाह रहे हो तुम इससे। लक्ष्मी बम लक्ष्मी जी की फ़ोटो होती है, उस पर लक्ष्मी जी लिखा होता है, ठीक है, वो पड़े होते हैं सड़क पे। तुमने और किसी रिलीजन के भगवान जी को या फिर किसी भी गॉड को ऐसे देखा है कि किसी ने अपने ऐसे इन चीजों का नाम ये रख के और उनकी ऐसी बेकदरी करी हो? खुद सोचना एक बारी, काम ऐसा करो जो भगवान जी, जो तुम भगवान जी के नाम पे शुरू करो उस पे लोगों को प्राउड हो, ये मत करो, ठीक है। तीसरे आता हूं मैं कॉमेडियंस पे। देखो बहुत अच्छे अच्छे कॉमेडियंस हैं, लेकिन जो लोग जो लोग रिलीजन के ऊपर मजाक बनाते हैं ना, वो वो लोग होते हैं जिनके पास और कोई टॉपिक ही नहीं बचा होता कोई भी मजाक के लिए, ठीक है। मैं बहुत ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल रहा हूं, जिन लोगों को गलत, मुझे पता है बहुत लोगों को गलत लगेगा, लेकिन जिन लोगों को सही लगेगा ना, वो बंदा कमेंट करके जाएगा, ये मेरे को पता है, ठीक है। ये कुछ तीन चार चीजें हैं भाई, हिंदू ये काम कर रहे हैं यार। कुछ कॉमेडियंस हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, मैं किसी रिलीजन को टारगेट नहीं कर रहा, लेकिन कुछ कॉमेडियंस हैं जो मतलब जो गणेश जी को, मतलब गणेश जी के ऊपर ट्रोल करा था इनने, ठीक है, उन पे मजाक बना रहे थे, ये लक्ष्मी जी के ऊपर कुछ बना रहे थे। भाई क्या हो जाएगा इससे? तुम्हें ये समझ नहीं आ रही कि अगर एक बार इनका खून खोल गया ना तो ये क्या कर देंगे। बाद में काफी इनको भुगतना भी पड़ा है, माफी मांगी है इन लोगों ने, क्योंकि इन पे काफी लोगों ने, काफी लोग इन पे हावी पड़ गए थे। तो भाई थोड़ा सोचो यार, हिंदू, तुम हिंदू हो, प्राउड के साथ रहो, अपने रिलीजन की रिस्पेक्ट करो। बहुत लोग करते हैं, लेकिन कुछ लोग हैं, ये उन लोगों के लिए वीडियो है, ठीक है। तुम मजाक कर रहे हो एक हद तक ठीक लगता है भाई। ये छोटा भीम वाला मैंने भी स्टार्टिंग में मजाक ही लिया था और मैंने खुद अपने स्टेटस पे डाला था, मैं खुद बता रहा हूँ, मैंने अपने स्टेटस पे डाला था ये वाला मजाक। लेकिन अब इतना ज्यादा ये हो चुका है ना कि क्या ही बताऊं मैं। ये चीज अपने दिमाग में डाल लो कि भीम जी हमारे भगवान के एक पार्ट हैं, भगवान जी हैं, तो तुम खुद सोच लो तुम क्या कर रहे हो। एक तरीके से डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो तुम अपने हिंदू रिलीजन की। कोई ऐसे और कोई रिलीजन किसी में भी नहीं होता। तुमने देखा है कभी ऐसे कोई नीचे सड़क पे कागज पड़े हो, उन पे किसी और रिलीजन के बिलीव्स गॉड्स का नाम लिखा हो? सोचो थोड़ा सा, और अगर कोई और भी देखता है तो उस इंसान को रोको। मेरे सामने कोई ये काम करेगा मैं जरूर रोकूंगा, और तगड़े तरीके से रोकूंगा। खुद सोचो, अपने दिमाग में डालो, ऐसी चीजें प्रमोट भी मत करो। जो तुम ये मतलब जो भी कोई डालता है छोटा भीम वाला, काफी चौड़ में काफी कूल बन के लोग प्रमोट करते हैं। जो कॉमेडियंस होते हैं वो हिंदू रिलीजन, खासकर हिंदू रिलीजन और किसी रिलीजन के ऊपर ये करेंगे, इनको पता है इनके साथ क्या होगा।
तो और हिंदू ही इन चीजों को प्रमोट करते हैं ये जोक शेयर करके। क्या यार, थोड़ा सा सोचो। मेरी ये पहली ऐसी वीडियो है, मैं इसको कुछ मतलब कोई और मोटिव नहीं है, लेकिन आज मेरा बहुत टाइम से छोटा भीम वाली देख रहा था, मेन मेरे को इससे दिमाग खराब हुआ था। ये सिर्फ छोटा भीम नहीं, काफी चीजों का गुस्सा है, सिर्फ छोटा भीम का नहीं है, ये उन कॉमेडियंस का गुस्सा है जो ऐसे करते हैं, ठीक है भाई। कितने अच्छे अच्छे वाइनर्स हैं यूट्यूब पे, मैं खुद बता रहा हूँ, सिर्फ मुस्लिम्स और हिंदू ये सब नहीं, सभी बहुत अच्छे हैं। लेकिन जो ऐसे कॉमेडियन है ना, जो मतलब किसी के तुम रिलीजन और बिलीव्स के ऊपर मजाक बना रहे हो, भाई साहब आज नहीं तो कभी ना कभी तो महंगा पड़ेगा, देख लेना। और कुछ को महंगा पड़ भी चुका है। तो देखो, मेरे को नहीं पता वो लोग देख रहे नहीं देख रहे, मैं इतना कोई सुपरस्टार नहीं हूं, ना मैं इतना फेमस हूं, लेकिन बस इतनी सी रिस्पेक्ट है कि अगर तुम लोग भी ये देखते हो तो पहली बात तुम खुद प्रमोट मत करो इस चीजों को, ठीक है। कुछ ऐसा कुछ भी मत करो जिससे तुम्हें हिंदू रिलीजन की किसी भी तरीके से डिसरिस्पेक्ट हो, ठीक है। और रिलीजन तो छोड़ो, तुम अगर खुद तुम खुद हिंदू हो तो उस पर भी मत करो। दूसरा, कोई अगर और कोई कर रहा है तो भाई उसको तुम लड़ाई नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, एटलीस्ट उनसे रिक्वेस्ट कर लो। करना ना करना उनकी मर्जी है, तुम रिक्वेस्ट करो। और मैं बता रहा हूं, अगर तुम अच्छी चीज के लिए रिक्वेस्ट करोगे ना, कोई मना नहीं करेगा, कोई रिग्रेट नहीं होगा तुम्हें, मैं बता रहा हूं। तो भाई देखो, ऐसी चीजें प्रमोट करना छोड़ दो। कॉमेडियंस, आपसे भी रिक्वेस्ट है, अगर आप देखोगे तो ये सब चीजें मत करो। अपनी हिंदू रिलीजन है और किसी रिलीजन है और किसी का रिलीजन है, मैं उस पर भी नहीं कह रहा, कोई बनाता है तो भाई उस पर भी मत बनाओ, ठीक है। अपने अपने रिलीजन होते हैं, काफी सेंसिटिव टॉपिक है, इन चीजों को गलत वे में मत लेके जाओ। मेरा सिर्फ हिंदुओं को नहीं है, सारे रिलीजन को है, किसी रिलीजन पे मजाक मत बनाओ बस, क्योंकि और किसी रिलीजन पे मजाक नहीं बनता, क्योंकि अगर कभी बना है तो उनकी अच्छे से ली गई है। तो भाई हिंदुओं पे भी मत बनाओ, रिस्पेक्ट है तय दिल से। और आप भी जो लोग नहीं बनाते वो लोग प्लीज इस चीजों को प्रमोट ना करें। ऐसी चीजें देख के दिमाग खराब हो जाता है यार। तुम लक्ष्मी बम, छोटा सा एग्जाम्पल है बस एक, लक्ष्मी बम है, तुम तुम खुद सोचो वो फटता है, लक्ष्मी जी की उस पर फोटो लगी हुई है, उसका नाम लिखा हुआ है, ठीक है, वो फटता है, हद है यार। तो देखो इसके बारे में थोड़ा सोचो, प्रमोट मत करना, और कोई कर रहा है तो उसको रोको प्लीज। ये सारी मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है सब हिंदुओं से, तो प्लीज इस चीज को अपने दिमाग में डाल लेना और सोचना इस पे थोड़ी देर। तो चलो इसी नोट के साथ करते हैं वीडियो को एंड। अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, अपना बेस्ट पार्ट कमेंट में शेयर करना, सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को। तो चलो मिलते हैं ऐसे ही किसी अच्छे से अगले व्लॉग में। Thank you guys.